लोगों, कैसे हैं आप? और आप सभी को पता है कि सीबीएसई ने 2021 और 22 बोर्ड एग्जाम्स के लिए क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का सिलेबस डिक्लेयर कर दिया है। और आप सभी को पता होगा क्योंकि इस बार बोर्ड को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, term first and term seconds में। तो सारे बच्चे बड़े कंफ्यूज हैं कि कितना सिलेबस कम हुआ है, कितना सिलेबस पढ़ना है, टर्म फर्स्ट में क्या पढ़ना है, टर्म सेकंड में क्या पढ़ना है और कौन सा टॉपिक डिलीटेड है। तो इसी सारे डाउट्स को क्लियर करने के लिए वीडियो बनाया है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे टर्म फर्स्ट और टर्म सेकंड का सेपरेट सिलेबस और जो topics रिड्यूस हुए हैं NCERT की बुक से, टॉपिक वाइज, चैप्टर वाइज और, और आप पेज नंबर के अकॉर्डिंग उस टॉपिक को डिलीट कर सकते हैं, जिससे आपको वो ना पढ़ना पड़े और आप अपना बेस्ट एफर्ट्स लगा सकें अपनी पढ़ाई में। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को। और अगर हाँ आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। और टर्म फर्स्ट केमिस्ट्री ट्वेल्थ क्लास में जो जो आपको चैप्टर पढ़ने हैं बच्चों, तो सबसे फर्स्ट चैप्टर है वो आपको पढ़ना है बच्चों solid state. This is the first term, मैंने लिखा हुआ है फर्स्ट टर्म का है। ओके, नेक्स्ट चैप्टर जो आपको पढ़ना है बच्चों, this is solution second. Next chapter आपका आता है unit number seven, that is P block element. P block elements big chapter, एक मेगा चैप्टर है बच्चों केमिस्ट्री का, फर्स्ट टर्म में रखा गया है। नेक्स्ट बच्चों फोर्थ चैप्टर है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से, that is unit ten halo alkanes and haloarenes. Organic का फर्स्ट चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है बच्चों। नेक्स्ट आपका यूनिट इलेवन ऑर्गेनिक का second chapter alcohol phenols and ether. और नेक्स्ट बच्चों है आपका यूनिट फोर्टीन बायोमोलिक्यूल्स। तो आपने देखा टोटल सिक्स चैप्टर है फर्स्ट टर्म में। अब हम मूव करते हैं <coughs> सेकंड टर्म की तरफ बच्चों, और सेकंड टर्म शुरू होता है आपका यूनिट थ्री इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से बच्चों, फिजिकल का, फिजिकल केमिस्ट्री। नेक्स्ट चैप्टर बच्चों chemical kinetics unit four physical chemistry. Next chapter physical का one more chapter unit five surface chemistry.
अब बच्चों नेक्स्ट आगे मूव करते हैं, this is inorganic chemistry, D and F block elements. तो फर्स्ट टर्म में पी ब्लॉक एलिमेंट्स था, सेकंड टर्म में D and F block elements है बच्चों। नेक्स्ट कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, एक और चैप्टर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स। आगे मूव करते हैं बच्चों हम, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से लिया गया है सेकंड टर्म में aldehyde and ketones and carboxylic acid, और नेक्स्ट चैप्टर अमीन्स ऑर्गेनिक से लिए गए हैं बच्चों। ओके, तो इस तरह से सेवन चैप्टर्स आपके सेकंड टर्म में। अब कुछ चैप्टर ऐसे हैं बच्चों जो ना फर्स्ट टर्म में है ना सेकंड टर्म में है, बट हमारे सिलेबस में है। और कौन-कौन से चैप्टर हैं जो पूरी तरह से डिलीट कर दिए गए हैं बच्चों, और वो है यूनिट सिक्स, इसको आपको बिल्कुल नहीं पढ़ना है। That is general principle and process of isolation of elements, बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है, बिल्कुल पूरा कटेड है। नेक्स्ट चैप्टर है बच्चों यूनिट फिफ्टीन पॉलीमर्स, बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है, बिल्कुल कटेड है। और सिक्सटीन्थ यूनिट है केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, तो आपके तीन चैप्टर तो पूरे पूरे कटेड हैं बच्चों। कौन कौन से? This is general principle of extraction, next है आपका पॉलीमर्स, और last chemistry in everyday life. तो इस तरह से हमने सिलेबस को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया। First part that is first term, second part that is second term, और थर्ड पार्ट जो किसी टर्म में नहीं है, बिल्कुल ही आउट हो चुका है इस साल के लिए। अब हमें चैप्टर तो पता चल गए कि कौन सा चैप्टर कौन से टाइम आ रहा है। अब हमें पता होना चाहिए बच्चों कि सर कौन से चैप्टर में से क्या-क्या डिलीट हुआ है। हर चैप्टर में से कुछ ना कुछ डिलीट हुआ है, वो आपको जरूर पता होना चाहिए, और उसे हम NCERT के पेज के अकॉर्डिंग डिलीट करेंगे। तो खोल लीजिए अपनी अपनी NCERT और चलिए टिक करते हैं फर्स्ट टर्म के फर्स्ट चैप्टर से, सॉलिड स्टेट से। तो मैं आपको बता दूं सॉलिड स्टेट में बच्चों फर्स्ट, आ, जो आपका सॉलिड स्टेट है उसका जो सबसे पहला topic that first one point one general character solid state सब आ रहा है, amorphous and crystalline, classification, crystal lattice and unit cell, number of atoms in unit cell, closed pack structure, packing efficiency, calculation involving unit cell dimensions and imperfection in solid. यहाँ तक आपका सिलेबस में आ रहा है। जो टॉपिक नहीं आ रहा है बच्चों वो है आपके one point one zero, one point one one, ये दोनों टॉपिक पूरी तरह से कट है, आपको इन्हें नहीं करना है। ओके, मार्क जरूर कर लीजिए क्योंकि बार-बार आपको फिर याद नहीं रखना पड़ेगा, और फोकस आप केवल उस टॉपिक पे करिए जो आपके सिलेबस में है। चलिए आगे मूव करते हैं chapter two unit two part, uh, term first solution. Solution में बच्चों two point one topic types of solution है, टू पॉइंट टू है, टू पॉइंट थ्री है, टू पॉइंट फोर है, टू पॉइंट फाइव है।
2.6 तक है बच्चों, जो टॉपिक नहीं है वो है आपका बच्चों दैट इज 2.7। 2.7 जिसमें हम पढ़ते हैं वेंट ऑफ फैक्टर, ये टॉपिक पूरी तरह से डिलीटेड है। एक अच्छा टॉपिक डिलीट किया है बोर्ड ने इस साल के लिए। चलिए मूव करते हैं बच्चों हम नेक्स्ट चैप्टर को। फर्स्ट टर्म का एक बड़ा चैप्टर, मेगा चैप्टर, देखिए कितने सारे टॉपिक्स हैं इस चैप्टर में। तो चलिए शुरू करते हैं। पी ब्लॉक एलिमेंट्स क्या है और क्या नहीं है। तो ग्रुप 15 एलिमेंट्स, dinitrogen, ammonia, oxides of nitrogen का स्ट्रक्चर नहीं है, काट दिया। नाइट्रिक एसिड है, phosphorus, phosphine, phosphorus halides, red से टिक लगा दे रहा हूं मैं। ये चारों टॉपिक पूरी तरह से कटे हुए हैं, याद रख लीजिए बच्चों, मार्क जरूर कर लीजिए आप। नेक्स्ट ग्रुप 16 पे जब हम मूव करते हैं बच्चों तो सारा कुछ है, dioxygen, simple oxide, ozone, sulphur, sulphur dioxide, oxo acid of sulphur, sulphuric acid. यहाँ पे एक बात नोटिस रखनी है बच्चों, सल्फ्यूरिक एसिड की जो कॉन्टैक्ट प्रोसेस है वो कॉन्टैक्ट प्रोसेस आपको नहीं करनी है, वो आपके सिलेबस में नहीं है। क्लियर? चलिए आगे मूव करते हैं। ग्रुप 17 पूरा है और सब कुछ सिलेबस में है ग्रुप 18 तक। तो आपने नोट देखा, नोटिस किया कि ग्रुप, आ, 15 में से काफ़ी कुछ कटा हुआ है, ग्रुप 16 में से जरा सा, और पी ब्लॉक बहुत बड़ा चैप्टर है, ढंग से पढ़ेंगे पक्का याद होगा बच्चों। नेक्स्ट मूव करते हैं हम टर्म फर्स्ट के नेक्स्ट चैप्टर, ऑर्गेनिक का फर्स्ट चैप्टर है यूनिट 10, halo alkanes and halo arenes. सब कुछ आ रहा है, ऑर्गेनिक में से ज़्यादा काट भी नहीं सकते क्योंकि ऑर्गेनिक एक दूसरे से कनेक्टेड होती है बच्चों। तो आप देखिए सब कुछ आ रहा है, जरा सा जो काटा है बोर्ड ने, पता नहीं क्यों काटा इसको भी, केवल आधे पेज या एक पेज का टॉपिक है पॉलीहेलोजन कंपाउंड, इसको उन्होंने काट दिया है पेज नंबर 317। आप नोटिस जरूर कर लें NCERT की बुक में, ओके, टिक जरूर लगा लें। नेक्स्ट मूव करते हैं बच्चों आपका ऑर्गेनिक का chapter alcohol, phenols and ether. Organic का चैप्टर है, मैंने बोला ऑर्गेनिक को नहीं कट कर सकते हम, तो बच्चों इसमें <clears throat> 11.1, 2, 3, 4 और 6 है। इसमें से एक छोटा सा टॉपिक कटेड है, that is some commercially important alcohol. एक पेज का टॉपिक कट किया है क्योंकि इंटरकनेक्टेड नहीं था इसलिए इसको कट कर दिया है। Unit 11 alcohol, phenols and ether. Move करते हैं बच्चों, टर्म फर्स्ट का लास्ट चैप्टर है बायोमोलिक्यूल। बायोमोलिक्यूल्स में बच्चों जो टॉपिक है और कौन से नहीं है देखते हैं। 14.1 है, 2 है, एंजाइम्स है, विटामिन्स नहीं है, विटामिन्स नहीं है बच्चों, और न्यूक्लिक एसिड है और हार्मोन्स नहीं है। तो आप विटामिन्स को क्रॉस कर दीजिए, दिस वन क्रॉस, और हार्मोन्स को क्रॉस कर दीजिए, दिस वन क्रॉस। क्लियर? तो आपने देखा बायोमोलिक्यूल्स के ये चार टॉपिक हैं और दो टॉपिक कटेड है। तो इस तरह से आपको टर्म फर्स्ट को प्रिपेयर करना है। बहुत अच्छा तरीके से तैयारी कर सकते हैं आप, मैक्सिमम मार्क्स ला सकते हैं, एफर्ट्स जरूर लगाइए आप। तो चलिए अब मूव करते हैं हम Term 2 की तरफ, और Term 2 की स्टार्टिंग होती है बच्चों इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में से क्या-क्या कट किया है और क्या-क्या है, तो देखिए 3.1 इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है, गैल्वेनिक सेल है, नर्न्स्ट इक्वेशन है, कंडक्टेंस और इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन है। इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, इसमें एक टॉपिक ऐसा है बच्चों जो है और नहीं है, मतलब इलेक्ट्रोलाइटिक सेल्स के बारे में है, बट आप याद रखिए फैराडेज लॉ, ये टॉपिक में से इसके न्यूमेरिकल और टॉपिक कटेड है। क्लियर? एंड बच्चों आगे जो कटेड है दैट इज बैटरीज पूरा कट है, फ्यूल सेल कट है, कोरोजन कट है, ये तीनों टॉपिक पूरी तरह से कट हैं सीबीएसई के अकॉर्डिंग। तो देखिए कितना अच्छा एडवांटेज, आप चाहें तो पूरे 100 मार्क्स ला सकते हैं और कुछ भी टफ नहीं है अब। ओके, आप 500 में से 500 ला सकते हैं और इंडिया टॉप कर सकते हैं। ऑल द बेस्ट बच्चों, ढंग से पढ़ें। चलिए मूव करते हैं हम आगे के चैप्टर की तरफ, that is chemical kinetics term 2 का फिजिकल केमिस्ट्री का चैप्टर। और इसमें बच्चों आपका कौन-कौन से टॉपिक हैं, 4.1 है, 4.2 है, 3 है और 4.3 तक है इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन तक। आपके जो इम्पोर्टेंट टॉपिक थे वो कटेड हैं। टेम्परेचर डिपेंडेंस जिसमें हम एक्टिवेशन एनर्जी के बारे में पढ़ते हैं और कॉलिजन थ्योरी, ये दोनों टॉपिक कटेड हैं। ओके, बिल्कुल कटे हुए हैं। चलिए बच्चों नेक्स्ट मूव करते हैं हम आपका यूनिट नंबर 5 सरफेस केमिस्ट्री और थ्योरी का चैप्टर है। तो बच्चों इसमें से क्या-क्या है, एडजॉर्प्शन है, कॉलॉइड्स हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ कॉलॉइड्स हैं, ओके, कॉलॉइड अराउंड अस हैं, और जो नहीं है वो है बच्चों कैटालिसिस और इमल्सन। ये दो टॉपिक कटेड हैं बच्चों इस साल के बोर्ड एग्जाम्स के लिए। तो आपको चार टॉपिक पढ़ने हैं, दो टॉपिक नहीं पढ़ने हैं। पेज नंबर आपको सामने मेंशन किए हुए हैं, आप तुरंत जाके टिक लगा दें कौन सा कटेड है और कौन सा कट नहीं है। नेक्स्ट बेटा हम मूव करते हैं D and F block elements, inorganic chemistry का चैप्टर, और क्या है और क्या नहीं है। तो पोजीशन 8.1 है, 2 है, 2 है, थ्री है। ओके बच्चों, और सबसे जो इम्पोर्टेंट टॉपिक था जो काटा है दैट इज 8.4, जिसमें हम K two C R two O seven और के एम एन ओ फोर पढ़ते थे। दिस इज 231 कटेड है। लैंथेनॉइड्स आपके सिलेबस में हैं, एक्टिनॉइड्स भी हैं, छोटे-छोटे टॉपिक हैं इसलिए इन्हें आप पढ़ लें, कुछ कट नहीं है। 8.4 टॉपिक कटेड है, जो अच्छा टॉपिक था, इक्वेशन बेस था, वो कटेड है। ओके बच्चों, चलिए मूव करते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर की तरफ, और that is coordination compound. Inorganic chemistry का एक अच्छा चैप्टर, और इसमें से भी क्या-क्या है, 9.1 है, 2 है, ओके याद रखिए 9.3 है nomenclature, IUPAC name, bonding in coordination compound, bonding in metal carbonyls है। जो नहीं है बच्चों वो बता रहा हूं मैं, this is isomerism in coordination compound. जो आपने आइसोमेरिज्म पढ़ी हुई है वो बिल्कुल कटेड है। और 9.7 importance and application of coordination compound, this topic and this topic, both topic are cutted. Clear? चलिए आगे मूव करते हैं बच्चों हम ऑर्गेनिक की तरफ। मैंने बोला ऑर्गेनिक को काटना बहुत टफ टास्क है क्योंकि ऑर्गेनिक नहीं कट सकती। तो ये full chapter aldehyde ketone and carboxylic acid full chapter syllabus में है, फुल चैप्टर कुछ भी नहीं कटा इन सिलेबस। बहुत अच्छा चैप्टर है aldehyde ketones and carboxylic acid. जिस तरह फर्स्ट टर्म में इनऑर्गेनिक का मेगा चैप्टर पी ब्लॉक है, सेकंड टर्म में ऑर्गेनिक का mega chapter aldehyde ketones and carboxylic acid है। नेक्स्ट बच्चों हम मूव करते हैं, दिस इज अमीन्स, ऑर्गेनिक का next chapter 1, structure of amines, classification, nomenclature, preparation of amines, physical properties हैं, केमिकल रिएक्शंस हैं। इसके बाद जो इन्होंने बीडीसी दिया हुआ है, benzene diazonium chloride, that is diazonium salts, ये चारों टॉपिक बच्चों कटेड हैं। अच्छा टॉपिक कट किया है इन्होंने, काफ़ी सारे कन्वर्जेंस में हेल्पफुल था, बट कटेड है तो आपको नहीं पढ़ना होगा। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। हो, ये वो चैप्टर हैं जिनको हमें बिल्कुल नहीं पढ़ना है। तो बच्चों इस तरह से आपने देखा कि हमने चैप्टर सिलेबस इस तरीके से डिवाइड किया है। आपको थोरोली चैप्टर्स की लाइंस पढ़नी है, क्योंकि अब क्योंकि पार्ट फर्स्ट टर्म फर्स्ट में एमसीक्यूज, एआर, ये जो क्वेश्चंस केस स्टडी है उसमें डेप्थ नॉलेज, थोरोली नॉलेज होगी, तभी आप अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। तो ये वीडियो इस तरह से हमने आपको बताया। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और सारे बच्चों को शेयर करें। ओके बच्चों, बाय बाय।